नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। आज का वीडियो फाइनल वीडियो है। पिछली वीडियोस में हमने इस ड्रेस को काटा था, pleats बनाई थी, योक डिज़ाइन बनाया था और आज की जो वीडियो है इसके अंदर आर्म होल के साथ यानी मुड्ढे के साथ बाजू को जोड़ेंगे, सिलाई लगाएंगे। अगर आपको बाजू जोड़नी या मुड्ढा काटना बहुत मुश्किल काम लगता है तो एक जो मोटे तौर पर रूल है इसका वो आप याद रखिए कि जब आप मुड्ढा काटेंगे और बाजू काटेंगे, बाजू की गोलाई काटेंगे, तो गोलाई काटने से पहले यानी मुड्ढा आपने 7 इंच काटा और बाजू के लिए आपने 7 इंच ही आपको लंबाई में आर्म होल काटने के लिए, मुड्ढा काटने के लिए कपड़ा मतलब निशान लगाना है 7 इंच पर। जब वो गोलाई में कट जाएगा, ठीक है, तो वो 7.5 इंच, 7 इंच का 7.5 इंच अपने आप ही हो जाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको काटेंगे तो आपका छोटा नहीं पड़ेगा। हाँ, लेकिन जो मैं बता रही हूँ इसके अंदर साइड की जो दबाव में कपड़ा आएगा वो 1 या 1.5 इंच मैंने अलग से लिया है, उसका आप ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से आपका मुड्ढा बाजू के साथ हमेशा फिट आएगा और कभी भी कोई परेशानी नहीं आएगी। बाजू आप इस तरीके से लगाएंगे तो आपस बाजू को मोड़िए, मैंने 5.5 लिया है मोरी से, आप ज़्यादा या कम तो वैसे आपको 5.5 तो लेना पड़ेगा, टाइट कर सकते हैं ऐसे थोड़ा सा, पर लूज कर सकते हैं ज़्यादा, और निशान लगा के फिर आप साइड की सिलाई लगा लीजिए। अच्छा, ये जो लाल रंग का आपको लिंक नज़र आ रहा है ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी नीचे दे दूंगी। ये इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया है क्योंकि अब जब हम ड्रेसेस बनाते हैं तो खूब सारी हमें नई नई ड्रेसेस के डिज़ाइंस चाहिए होते हैं इंस्पिरेशन के लिए, किस तरीके के कलर्स लें, कैसा टेक्सचर लें, कैसा कपड़ा लें। बहुत सारी चीज़ें हमारे मन में होती है कि कैसे बनाएं कि हमारी ड्रेस भी रेडीमेड जैसा लुक दे, राइट। तो इस लिंक पर जो ड्रेसेस हैं आप उनको चेक कीजिएगा। अच्छा, अब हमारी ड्रेस जो है इसका साइड की सिलाई लगा ली। मोरी में यदि आपको बॉर्डर लगाना है तो आप उरेब पट्टी लीजिए और चौड़ा या कम चौड़ा, पतला जैसा भी आप चाहें आप बॉर्डर लेस लगा सकते हैं मोरी में। मैंने सिंपल कपड़े को 1 इंच मोड़ते हुए नीचे से सिलाई लगाई है। तो ये इस तरीके से सिंपल स्टेप, पहले बाजू जोड़ी मुड्ढे से, राइट, उसके बाद बाजू से स्टार्ट करते हुए, बाजू की मोरी से स्टार्ट करते हुए जो ड्रेस है, कुर्ती है, उसकी मोरी तक नीचे तक सीधी साइड में दोनों तरफ सिलाइयाँ लगा ली, ठीक है। फिर हमने मोरी में सिलाई लगा ली और ये ड्रेस हमारी एक बार आप प्रेस कर लीजिए। ओवरलॉक करना है तो ओवरलॉक कर लीजिए। ओवरलॉक की भी आपको टिप्स चाहिए कुछ तो आप मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा यस I want, और मैं आपके साथ शेयर कर लूँगी उसकी टिप्स, ठीक है। और ऐसे ही यदि आप मुझे मेरा हौसला अफजाई करते रहेंगे अपने thanks से और सब्सक्रिप्शन से सब्सक्राइब करके, तो मैं और वीडियोस डालती रहूँगी। Take care, good bye.